चलो। My dear student, आज हम पढ़ने जा रहे हैं वर्टिब्रेटा के अंतर्गत। बैठो बेटा, वर्टिब्रेटा के अंतर्गत पढ़ने जा रहे हैं। पहला क्लास पढ़ लिया था ओस्टाकोडर्माई, है ना, जो पहले पूर्ण कॉर्डेट जो वो वर्टिब्रेट एनिमल थे, लेकिन अब वो विलुप्त प्राय हैं। पहला वीडियो मैंने डाला था, उसमें थोड़ा सा बताया था बट क्लासिफिकेशन ऑफ वर्टिब्रेटा में वो थोड़ा सा जिक्र किया मैंने उसका। तो अब अपन लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास बी, इसकी क्लास बी पढ़ने जा रहे हैं, वर्ग बी, क्लास बी पढ़ने जा रहे हैं। इसका जो क्लास बी है, class B cyclo Cyclostomata, Cyclostomata. Hindi medium और इंग्लिश मीडियम मैंने पहले भी बताया बायोलॉजी में, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम बिल्कुल भी चेंज नहीं है, बस इतना अंतर हो जाता है कि हिंदी मीडियम वालों के लिए वही स्पेलिंग की ऐसे उच्चारण लिख देते हैं और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए क्लास बी Cyclostomata, बस ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए हो गया Cyclostomata. जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है कि एक ऐसा जीव है जो वर्टिब्रेट है और क्या जॉलेस, हमने बताया था जबड़ों की उपस्थिति के आधार पर ये दो डिवीजन है इसके, जॉलेस और विथ जाज। जॉ मीन्स जबड़े, जॉ मीन्स क्या होता है जबड़े, तो ये जॉलेस के अंतर्गत आता है। कैसा, किस अंतर्गत आ रहा? जॉलेस, जबड़े रहित। किसके अंतर्गत आता? जबड़े रहित। और जब जबड़े नहीं होंगे तो किसी जीव का मुंह जो है जबड़ों की वजह से चपटा होता है, और जब जबड़े नहीं होंगे तो उस जीव का मुंह कैसा होगा? राउंडेड, साइक्लो। कैसा होगा? साइक्लो, गोल। ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं? गोल मुखा। क्या कहते हैं? हाँ, या Chakramukha. क्या कहते हैं? चक्र जैसा, Chakramukha भी कहा जाता है। ठीक है ना। Cyclostomata ऐसे जीव हैं और इनका जो मुंह है वो सकर की तरह होता है, चूसक अंग होते हैं, और ये अधिकतर जो है मछलियों के ऊपर पैरासाइट्स के रूप में रहते हैं। पैरासाइट्स मीन्स परजीवी, मछलियों के शरीर पर अपने आप को चिपका देते हैं अपने मुंह के द्वारा और उनसे पोषण खींचते रहते हैं। तो ये जो Cyclostomata है ये महत्वपूर्ण वर्ग है किसमें, किसमें? वर्टिब्रेट का बी, वर्ग बी जो है, ठीक है ना, वर्ग बी, ठीक है ना। आगे बढ़ते देखो, तो ये जबड़े रहित मछलियां हैं। क्या हैं ये? जालेस फिशेस। पहला जो महत्वपूर्ण बिंदु है, बिंदु है सॉरी, जबड़े रहित मछलियां, आप नोट करते जाएं, ये जबड़े रहित मछलियां हैं, jawless fishes, J A W L E double S, jawless fishes, jawless fishes हैं। इनको फॉल्स फिशेस भी कहा जाता। क्या कहा जाता है ये विशेष तौर पर है, इनको क्या नाम दिया गया है? False fishes. फॉल्स मीन्स, लो बताओ लो, फॉल्स फिशेस, फॉल्स माने झूठी, दिखावटी। वास्तव ये मछलियां नहीं है, वास्तव में क्या नहीं है? मछलियां नहीं है, लेकिन ये कैसी मछलियां हैं? दिखावटी मछलियों के जैसे दिखती हैं, तो फॉल्स फिशेस के नाम से भी इनको जानते हैं, ठीक है ना। दूसरा महत्वपूर्ण लक्षण इसका देखें, अधिकांश जंतु समुद्र में होते हैं, लेकिन जनन के लिए अधिकांश जंतु समुद्री होते हैं, लेकिन ये इनकी विशेष बात है कि लेकिन जनन के लिए, जनन के लिए ये कहाँ पे आते हैं? जनन के लिए ये अलवणीय जल में प्रवास करते हैं। अलवणीय जल मीन्स मीठा जल, जिसे हाँ मीठा जल, अलवणीय जल में आते हैं। ये इनकी एक प्रॉपर्टी है, ठीक। नेक्स्ट एक और इनका विशेष गुण है, जनन के बाद जो लार्वा होगा, लार्वा विकसित होकर फिर से कहाँ चला जाता? लवणीय जल, समुद्र में चला जाता। ये विशेष बात हो गई। तो लार्वा कायांतरण के बाद, ये ये भी शब्द लिख लो, यहाँ पर लाइन लिख लो, लार्वा कायांतरण के बाद पुनः समुद्र में चला जाता है, पुनः समुद्र में चला जाता है। कहीं रफ में नोट करते जाया करें। चौथा पॉइंट, शरीर लंबा बेलनाकार कैसा होता है? शरीर शरीर लंबा एवं बेलनाकार, बाह्य परजीवी बेलनाकार होता है और ये क्या होते हैं? बाह्य परजीवी होते हैं। कैसे होते हैं? बाह्य परजीवी, ये बिंदु नोट करते जाएं आप। बाह्य परजीवी, एक पंद्रह मिनट बाद बस छोड़ रहे हैं ना, पंद्रह बीस मिनट बाद बाह्य परजीवी होते हैं। और ये एस्केवेंजर, कैसे बाह्य परजीवी होते हैं और एस्केवेंजर की तरह काम करते हैं। एस्केवेंजर साफ सफाई करने वाले, मीन्स जो जो भी अपशिष्ट पदार्थ वगैरह वहाँ पे जो होते हैं उनको सब कंज्यूम करते रहते हैं, तो एक्सकेवेंजर की तरह तरह होते हैं। यह हुआ। नेक्स्ट पॉइंट, अगला छठवां बिंदु जो महत्वपूर्ण है, मुख गोल चूसक के जैसे। अगर यही तो मेन मुख की वजह से तो इसका नाम Cyclostomata रखा गया। तो मुख कैसा होता है? गोल, और किसकी तरह? चूसक की तरह। सकर मैंने बोला ना, चूसने वाला, चूसक की तरह। मुख गोल होता है, चूसक की तरह होता है। और एक और जबड़े रहित, जबड़े रहित। शुरुआत में ही मैंने लिख दिया था जालेस, है ना। तो जबड़े रहित मतलब इसमें क्या नहीं होता है, जबड़े नहीं होते हैं। ठीक, नेक्स्ट अगला सेवन पॉइंट जो महत्वपूर्ण बिंदु है, इनमें सल्क जो एक्सोस्केलेटन है, सल्क तथा जोड़ीदार, सल्क तथा जोड़ीदार पखने, जिन्हें फिन्स बोलते हैं, पखने क्या आप कहते हैं, फिन्स, अनुपस्थित होती हैं, मतलब सल्क नहीं मिलेंगे, सॉरी एक्सोस्केलेटन नहीं है, सीधी बात, अनुपस्थित होते हैं, अनुपस्थित होते हैं। सातवां बिंदु देख रहे हैं, ये लोग, ये जो मेन बिंदु है वो नोट करते जाया करें, कहीं तुम लोगों के लिए उपयोगी होंगे ये, ठीक है ना। वयस्क में नोटोकॉर्ड, वयस्क में नोटोकॉर्ड तथा कशेरुक दंड, तथा कशेरुक दंड दोनों पाए जाते हैं। वयस्क में नोटोकॉर्ड भी मिलेगी और कशेरुक दंड भी मिलेगा, ठीक है। अस्थियां नहीं होती हैं, ठीक, हाँ हड्डियां नहीं होती हैं इसमें, अस्थियां नहीं मिलेंगी। कार्टिलेज उपास्थि के बने होते हैं। जो कशेरुक दंड है ये दोनों काय के बने होते हैं, उपास्थि के बने हुए। उपास्थि जानते हो, अस्थि और उपास्थि में आपने अंतर पढ़ा होगा। अस्थि और उपास्थि जानते हो क्या? मतलब जो लूज हड्डी होती है, जैसे कान है, कान के जो पिन्ना है वो काय के बने हुए हैं, उपास्थि के, और अंदर की जो हड्डियां बनी हुई हैं वो काय की हैं, बोन, है ना, तो अस्थि की, तो उपास्थि की बनी हुई, काय की बनी हुई है, उपास्थि की बनी हुई है, ठीक है। नेक्स्ट नौवा बिंदु देखें, इसका महत्वपूर्ण नौवा बिंदु देख रहे हैं, जो रक्त परिसंचरण है, रक्त परिसंचरण, ब्लड वास्कुलर सिस्टम बीवीएस। क्या आप बता सकते हैं कि जो एडवांस वर्टिब्रेट हैं, जो पूर्ण विकसित जीव हैं, उनमें किस प्रकार का बीवीएस पाया जाता है, खुला कि बंद? बंद, बिल्कुल सही। तो बिल्कुल एडवांस की तरह इनमें भी कैसा, बंद प्रकार का, कैसा बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, ठीक है। और हृदय जो है, जो हृदय होता है ना इनका, हृदय टू चैम्बर्ड, कितने चैम्बर रहेंगे हृदय में? दो कक्ष, दो ही कक्षीय, दो कक्ष होंगे, दो टू टू चैम्बर हार्ट होगा इनका, ठीक है। और श्रीय, जैसे क्या कहते हैं, श्रीय हृदय कहते हैं, जिसे श्रीय हृदय, सिराओं वाला श्रीय हृदय कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दसवां बिंदु देखें, जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं। नोस्टल छिद्र एक होता है, नोस्टल छिद्र मीन्स नोस्टल नासा छिद्र, नासा छिद्र एक। नासा छिद्र एक होता है, इसलिए इनको मोर मोनोराइनस स्थिति कहते हैं। इसी की ऐसी स्थिति है ये मोनोराइनस। अगर किसी ने पूछ लिया कि मोनोराइनस स्थिति क्या कहलाती, तो किसी जीव की एक ही नासा छिद्र हो, ठीक है, तो वो मोनोराइनस, ठीक है ना। नेक्स्ट ग्यारहवा बिंदु देखें, जो वृक्क है, वृक्क किडनी वाला हिस्सा, वृक्क, वृक्क जो होती है वो प्रोनेफ्रिक या मी मीजोनेफ्रिक होती है, प्रोनेफ्रिक या मीजोनेफ्रिक, मीसोनेफ्रिक बोल सकते हैं, मीसोनेफ्रिक होती है, ठीक। एक विशेष बात है कि इनके तीन नेत्र होते हैं, त्रिनेत्री कैसे थे, और तीन नेत्र किसके होते? शंकर जी के, शिव जी के, है ना। तो ये तीन नेत्र वाली, ये स्पेशल बात हो गई इसके। सिर पर तीन नेत्र, सिर पर तीन नेत्र, है ना, थ्री आईज होती हैं। ये स्पेशल बात है, भूलेगी नहीं किसी को भी नहीं, है कि नहीं? क्या तीन नेत्र होते हैं। पार्श्व नेत्र दो रहेंगे पार्श्व में, दो पार्श्व में, और एक रहेगा फ्रंट पे आगे। एक जो नेत्र रहेगा वो मध्यवर्ती पीनियल नेत्र, एक मध्य में रहेगा जिसे पीनियल नेत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? पीनियल नेत्र कहते हैं। P I N E A L, English में चाहिए तो लिख सकते हो P I N E A L, pineal eye, ठीक है ना। नेक्स्ट एक और लक्षण है, एक लिंगी है, एक लिंगी जीव है, और चूंकि जल में रहता है तो जो जल में रहने वाले प्राणी हैं उनमें निषेचन कैसा होता है? बाह्य होता है कि आंतरिक होता है? बाह्य निषेचन कैसा होता है? बाह्य निषेचन पाया जाएगा, बाह्य निषेचन रहेगा। ये महत्वपूर्ण लक्षण हमने डिस्कस करे इसके। अब जो महत्वपूर्ण इसके उदाहरण हैं, महत्वपूर्ण उदाहरण की बात कर लें आप लोग। इसका पहला जो महत्वपूर्ण उदाहरण है वो है पेट्रोमाइजोन या लैम्प्रे। पेट्रोमाइजोन नाम याद करो, पेट्रोमाइजोन।
पेट्रोमाइजोन की इंग्लिश में लिखे दे रहा हूँ, P E T R O, हाँ पेट्रोल से याद रहेगा, है ना, Petromyzon, M Y Z O N, या इसी को बोलते हैं लेम्प्रे। कई लोगों को नाम अजीब लग सकते हैं, ठीक है, लेम्प्रे, ठीक, लेम्प्रे, लेम्प्रे की English L A M P R E Y. अच्छा, पेट्रोमाइजोन या लेम्प्रे की विशेषता अगर कहें तो ये क्या, मछलियों के बाह्य परजीवी होते हैं। क्या रहते हैं ये, इसके बारे में अगर तो कहें तो मछलियों के, के बाह्य परजीवी। देखते जाएं, ये नॉलेज कभी ना कभी तो काम आएगी। मछलियों के क्या होते हैं, बाह्य परजीवी होते हैं। लेम्प्रे की बात वास्तव में बात कर रहे हैं। अच्छा, मुख में अनेक दांत होंगे, होंगे, हाँ, ये मुख में अनेक दांत होंगे। इसका जो लार्वा है, मुख में अनेक दांत, लेकिन मुख कैसा है, गोल है, ठीक है ना। वीडियो चल रहा है ना, हाँ क्लियर है। मुख में क्या है, अनेक दांत हैं, और ये एमोसीट लार्वा पाया जाता है। इसमें क्या, ये एमोसीट लार्वा, ये ध्यान रखो, ये अक्सर ऑब्जेक्ट में आ जाता है, एमोसीट लार्वा। इसकी जो लार्वल अवस्था है उसको एमोसीट लार्वा कहते हैं, ठीक है ना। तो ये पूछा जा सकता है कि Cyclostomata में जो लार्वा पाया जाता वो क्या है, तो एमोसीट लार्वा बोलते हैं इसको, ठीक है। एक और महत्वपूर्ण बात है कि जो पेट्रोमाइजोन है, ये नोट में लिख लीजिए, ये जो पेट्रोमाइजोन है वो सेफेलोकॉर्डेट और साइक्लोस्टोमेट, पेट्रोमाइजोन में दोनों ही लक्षण दिखाई देते हैं। सेफेलोकॉर्डेट इससे पहले पढ़ा, जिसमें नोटोकॉर्ड कहाँ से सिर वाले सिरे से और पूंछ वाले सिरे तक पाई जा रही थी। तो ये सेफेलोकॉर्डेट और Cyclostomata का क्या है, योजक कड़ी है। ये बात बिल्कुल ध्यान कर लो, नोट कर लो। किसकी है ये पेट्रोमाइजोन जो है क्या है, सेफेलोकॉर्डेट, सेफेलोकॉर्डेटा तथा Cyclostomata, साइक्लोस्टोम, Cyclostomata या साइको साइक्लोस्टोम जो होते हैं के, के नहीं की योजक कड़ी है, ये ऑब्जेक्ट आ सकता है, ये ऐसा आपसे पूछा जा सकता है क्या नीट में ऑब्जेक्ट ये महत्वपूर्ण है, आ सकता है कि सेफेलोकॉर्डेट तथा Cyclostomata की योजक कड़ी क्या है, माने इन दोनों को कौन सा जीव जोड़ता है जिसमें दोनों ही के लक्षण मिलते हों, तो सेफेलोकॉर्डेटा और Cyclostomata को जोड़ने वाला क्या, पेट्रोमाइजोन, ठीक है, जोन, जोन लिखना चाहिए, पेट्रोमाइजोन, ठीक है, या लेम्प्रे, क्या कह सकते हैं इसको, लेम्प्रे। लेम्प्रे में दो मात्राएं चढ़ाना, वेरी सॉरी, ठीक है, लेम्प्रे। अब दूसरा उदाहरण हम पढ़ने जा रहे हैं इसी का। दूसरा एग्जाम्पल जो है मक्सीन बोलते इसको, मक्सीन। स्पेलिंग लिखें तो M by M by X I N E. दूसरा उदाहरण इसका जो है मक्सीन। अच्छा, इसका नाम बहुत अच्छा, इसी को हैग फिश भी बोलते, हैग फिश। और एक और नाम जो तुम्हें कभी भी भूलेगा नहीं, चुड़ैल मछली, चुड़ैल मछली जी कभी भूलने वाला नहीं है, है ना। हैग फिश, ऐसे हो हैग फिश बोलते हैं, हैग फिश या चुड़ैल मछली, ठीक है। तो ये नाम भूलने वाला नहीं है और अब बिल्कुल ध्यान रहेगा कि चुड़ैल मछली काय में है, Cyclostomata में है, ठीक है। हाँ, ये इसमें इसकी प्रॉपर्टी है, क्यों बोलते हैं इसको चुड़ैल मछली, ऐसे कि ये बूढ़ी औरत के समान झुर्रीदार होंठ होते हैं इसके। क्या होते हैं, एक बूढ़ी औरत के समान, इसमें नोट कर लें अगर करना चाहें तो, इसमें बूढ़ी औरत के समान कोई जो वृद्ध महिलाएँ हैं, ठीक है, तो बूढ़ी औरत के समान झुर्रीदार होंठ, झुर्रीदार होंठ होते हैं इसके, झुर्रीदार होंठ होते हैं, ठीक, ये इनका महत्वपूर्ण लक्षण है। इस तरह से आज हमने Cyclostomata जो वर्टिब्रेटा के अंतर्गत आ रहा है, क्लास बी के अंतर्गत हमने इसको डिस्कस किया, इसको समझना पढ़ना, ठीक। कोई भी डाउट हो तो कमेंट्स जरूर करना, ठीक, thank you.